पाठ तीन, ee ki matra. सुप्रभात बच्चों, सुप्रभात मैम। बच्चों, आज हम जिस मात्रा के बारे में सीखने वाले हैं वह है ee ki matra. ee ki matra के प्रयोग को सीखने के लिए आइए पहले इस मजेदार कविता को पढ़ते हैं। इस कविता की मदद से ही हम ee ki matra को जानेंगे। रिमझिम रिमझिम बरसा पानी, बोल मेरी मछली कितना पानी, झरझर करता बहता पानी, इतना पानी इतना पानी, कल कल बहता नदिया का पानी, खिलखिल उठे चिड़िया रानी। कविता आपको कैसी लगी? अच्छी। सभी बच्चे बताएंगे कि पानी कैसे बरसा। रिमझिम रिमझिम। पानी कैसे बहता है? झरझर। बहुत अच्छे। अब हम इस मजेदार कविता से कुछ नया जानेंगे। तैयार हैं आप? हाँ। आज हम ee ki matra के बारे में जानेंगे। ee ki matra को इस चिन्ह से लिखा जाता है। ee ki matra को किसी भी अक्षर या व्यंजन के आगे लगाया जाता है। यह मात्रा ही एक अकेली ऐसी मात्रा है जो किसी भी व्यंजन के आगे लगाई जाती है। जैसे रिमझिम, रि म झि म, खिल, खी ल। आप सभी बताएं कि इस कविता में कौन से शब्द हैं जिन पर ee ki matra लगी है। कितना, नदियां, खिल, चिड़िया। आइए ee ki matra के कुछ शब्द सीखें। गिलास, सितार, चिड़िया, हिरण। समझिए और पढ़िए। दिन, पिन, बिल, मिल। कविता, नदिया, दरिया, बनिया। सितार, गिटार, किताब, गिलास। तिथि, विधि, निधि, निशी। आइए पढ़ें। दिन निकल आया, दिन निकल आया, चिड़िया डाल पर आई, वह तिनका लाई, फिर गई वह और तिनका लाई, फिर घास ऊन लाई, अपना घर बनाया, फिर दाना लाई, हिल मिलकर रहना सिखाया। चिड़ा उड़कर आया, वह किशमिश लाया, रिमझिम रिमझिम बारिश आ गई, चिड़िया का मन खिल उठा।